एसिया कप 2023 पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जाएगा पहला मैच जाने दोनों टीमों की प्लेइंग 11 कैसी हो सकती है एसिया कप 2023 का पहला मैच बुदबार को पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जाएगा पाकिस्तान ने हाल ही में अफगानिस्तान को वंडे सिरीज में 3 सुनने से हराया है पाकिस्तान काफी मजबूर टीम है नेपाल को पाक से कड़ी चुनोती मिलेगी नेपाल ने पिछले कुछ मैचों में ठीक परफॉर्मेंस किया है लिहाजा वो मैच बचाने के लिए कड़ी मेहनत करेगी इस मुकाबले के लिए पाकिस्तान और नेपाल की टीमों की प्लेइंग 11 को संतुलित रखने की कोशिश करेगी दोनों टीमें अपनी अपनी प्लेइंग 11 को पाकिस्तान की टीम फकर जमान और इमामुल हग को आपनिंग का मौका दे सकती है मुहम्मद रिजवान और इफ्तिकार अहमद पर भी भरोसा जताया जा सकता है इमाम ने पिछले कई मुकाबलों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है फकर भी अच्छे और अनुभवी खिलारी है उन्होंने पाकिस्तान के लिए कई अहम मुकाबलों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है साहिन सा अफृरिदी और नजीम सा टीम को दो सांदार तेज गेंदवाज है इन दोनों की प्लेइंग 11 में जगा लगबगते है नेपाल ने अप्रेल मई में आयोजित हुए ACC मेंस प्रिमियर कप 2023 में सांदार परदर्शन किया था टीम में फाइनल में UAE को साथ विकेट से हराया था इस टूनामेंट में नेपाल के लिए कुसल मला ने सबसे ज़्यादा रन बनाये थे उन्होंने चार पाड़ियों में 238 रन बनाये थे वहीं कप्तान रोहित पैडल ने 5 मैचों में 187 रन बनाये थे नेपाल एसिया कप के लिए पहले मुकाबले की प्लेइंग 11 में कुसल को जगा दे सकती है वहीं टीम आसिप सेक और भीम सरकी को भी जगा दे सकती है जमान इमामुल हप बाबाराजन कप्तान मोहमद रिजवान विकेट की पर इक्तिकार अहमद आगा सलमान सादाब खान मोहमद नवाज साहिन अफरीदी नसीम साह हारिस राव वहीं नेपाल की प्लेइंग 11 की बात करे तो कुसल भूर्तेल आसिप सेक विकेट की पर भीम सरकी रोहित पडेल कप्तान कुसल मला आसिप सेक संदीप लामी छाने सोमपाल कामी करन केजी ललित राजवन सी और गुलसन जहा हो सकते है